हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप? आप सभी का आपके अपने YouTube channel more creative पर स्वागत है। आइए जाने खबरें अपने एमपी की। तीन बड़ी खबरें हैं। 26 नवंबर 2019 का अपडेट है। पहली बड़ी खबर, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने कांग्रेस से तोड़ा नाता, जानते हैं हो सकता है बीजेपी में शामिल हों। दूसरी बड़ी खबर, मध्य प्रदेश की सत्तर हज़ार आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को सरकार देगी मोबाइल। मोबाइल दस हज़ार रुपये का होगा और अभी लगभग छत्तीस जिलों की आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को मोबाइल की सुविधा उपलब्ध नहीं है। और तीसरी बड़ी खबर, मध्यप्रदेश पुलिस भर्ती 2019 में आयु सीमा तथा नियमों में बदलाव करने जा रही है सरकार। जानते हैं पूरी जानकारी विस्तार से। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कांग्रेस से रिश्ता तोड़ा है। 25 नवंबर 2019 को अपडेट आया है एमपी पॉलिटिक्स न्यूज। पहले पीएम मोदी से मिले ज्योतिरादित्य सिंधिया, फिर प्रोफाइल से हटा दिया कांग्रेस। प्रदेश की राजधानी भोपाल से खबर है, मध्य प्रदेश अध्यक्ष पद की जीत पर अड़े मध्य प्रदेश में कांग्रेस के तीसरे सबसे पावरफुल नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कांग्रेस से अपने सभी रिश्ते तोड़ दिए हैं। यह जानकारी उन्होंने खुद सोशल मीडिया पर दी है। कांग्रेस के लिए बड़ी बुरी खबर है। ज्योतिरादित्य सिंधिया ने अपनी सभी सोशल मीडिया प्रोफाइल में अपना परिचय बदल दिया है। पहले वह खुद को कांग्रेस का महासचिव, पूर्व केंद्रीय मंत्री और पूर्व सांसद बताते थे, लेकिन अब वह खुद को क्रिकेट प्रेमी और समाज सेवक बता रहे हैं। इससे साफ जाहिर होता है कि कांग्रेस से नाता तोड़ा जा चुका है। इस्तीफे की आधिकारिक घोषणा तो नहीं की गई, लेकिन मैसेज क्लियर है, ज्योतिरादित्य सिंधिया अब कांग्रेस के लिए काम नहीं करेंगे, वह हड़ताल पर हैं। प्रतिष्ठा का बन गया है सवाल। प्रदेश अध्यक्ष पद के लिए कई बार हलचल हुई कि ज्योतिरादित्य सिंधिया को प्रदेश अध्यक्ष बनाया जाएगा, लेकिन यह नहीं हो सका। लोकसभा चुनाव हारने के बाद ज्योतिरादित्य सिंधिया के लिए प्रदेश अध्यक्ष का पद प्रतिष्ठा का प्रश्न बन गया है। कांग्रेस हाईकमान के सामने वह अपनी इच्छा प्रकट कर चुके हैं। सीएम कैंडिडेट वाले मामले में दो बार समझौता करने के बाद इस बार वो किसी भी कीमत पर प्रदेश अध्यक्ष पद से समझौता करने के मूड में नहीं है। इधर कमलनाथ कैंप और दिग्विजय सिंह खेमा लगातार उनकी नियुक्ति रोकने में सफल हो रहा है। कुछ समय से सिंधिया अपनी नाराजगी भी प्रकट कर रहे थे। धारा 370 के मामले में भाजपा की तारीफ करके उन्होंने हाईकमान को एक मैसेज दिया।
लेकिन उसका असर हाईकमान पर नहीं हुआ है। अंततः ज्योतिरादित्य सिंधिया हड़ताल पर हैं और वे बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। तमाम घटनाक्रमों के चलते कयास लगाए जाने लगे हैं कि कांग्रेस से नाराज सिंधिया बीजेपी ज्वाइन कर सकते हैं। चंद सीटों के फासले से सरकार बनाने से चूंकि बीजेपी से सिंधिया के संपर्क होने की खबरों ने कमलनाथ सरकार के लिए खतरे की घंटी बजा दी है। और आप उनके ट्विटर अकाउंट पर देख सकते हैं कि उन्होंने सीधा लिखा है, पब्लिक सर्वेंट क्रिकेट एथेसाइट्स। तो इस प्रकार से उन्होंने जनता को संबोधित किया और सोशल मीडिया पर यह अपलोड किया है। पहले कर्नाटक में सत्ता गंवाई, फिर महाराष्ट्र में सरकार बनते बनते रह गई और मध्य प्रदेश में भी कांग्रेस की मुश्किलें बढ़ने को लेकर फिर से कयासों का दौर शुरू हो गया है। सफाई में उन्होंने कहा है, ट्विटर बायो में कांग्रेस का जिक्र न होने पर सिंधिया ने कहा, मैंने एक महीने पहले यह बदलाव किया है। लोगों की सलाह पर मैंने अपना बायो छोटा कर लिया है। इसे लेकर उड़ रही अफवाहें आधारहीन है। सिंधिया ने भले ही स्पष्टीकरण दे दिया है, लेकिन कांग्रेसी खेमे के लोगों के लिए यह खबर कुछ देर के लिए बेचैनी का कारण बन गई है, क्योंकि ज्योतिरादित्य सिंधिया के जो नेता हैं, विधायक हैं, मंत्री हैं, वे ज्योतिरादित्य सिंधिया को भगवान मानते हैं। अगर ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कांग्रेस से नाता तोड़ा तो सरकार गिर सकती है। दूसरी बड़ी खबर, मध्यप्रदेश पुलिस भर्ती आयु सीमा और नौकरी के लिए नियमों में बदलाव की तैयारी कर रही है सरकार। 25 नवंबर 2019 का अपडेट है। प्रदेश की राजधानी भोपाल से खबर है, मध्यप्रदेश पुलिस भर्ती का इंतजार कर रहे उम्मीदवारों के लिए बुरी खबर है। कमलनाथ सरकार मध्यप्रदेश पुलिस के रिक्त पदों पर भर्ती की प्रक्रिया तो शुरू करने जा रही है, लेकिन आवेदनकर्ताओं की आयु सीमा में बदलाव होने वाला है। इसके अलावा नौकरी के नियम और शर्तों में भी परिवर्तन किया जा रहा है। सरल शब्दों में कहें तो सरकार कुछ ऐसा करने जा रही है ताकि उम्मीदवारों की संख्या कम हो जाए। मध्यप्रदेश पुलिस भर्ती की आयु सीमा क्या होगी जानते हैं। मध्य प्रदेश में पुलिस पदों पर भर्ती की आयु सीमा कम की जा रही है। अब 33 की जगह 28 साल आयु सीमा की जा रही है। सरकार ने प्रस्ताव तैयार कर लिया है। आयु सीमा पहले के मुकाबले 5 साल घटाई जा सकती है। 28 साल से ज़्यादा के उम्मीदवार पुलिस भर्ती में परीक्षा नहीं दे पाएंगे, ध्यान रखिएगा। सरकार के इस फैसले का असर 28 आयु सीमा से ज़्यादा उम्र के लोगों पर पड़ेगा, जो बरसों से पुलिस की भर्ती के लिए तैयारी कर रहे हैं। सरकार के इस फैसले से उस बात को भी बल मिल रहा है जिससे एमपीपीएससी ने अपने नोटिफिकेशन में आयु सीमा तय करने के लिए शासन को फ्री हैंड दिया है। आयु सीमा के प्रस्ताव को लेकर बीजेपी ने कांग्रेस पर तंज कसा। उसका कहना है कि सरकार कोई भी वादा पूरा नहीं कर रही है, न किसानों का, न युवाओं का, न महिलाओं का और न पुलिस भर्ती में शामिल होने वाले युवाओं का। इस तीसरी बड़ी खबर, मध्य प्रदेश की सत्तर हजार आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को मिलेगा मोबाइल। 25 नवंबर 2019 का अपडेट है।
स्मार्टफोन। डिजिटल इंडिया के तहत यह काम हो रहा है। प्रदेश की राजधानी भोपाल से खबर है। मध्य प्रदेश में कुल करीब एक लाख आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं में से मात्र तीस हजार आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के पास ही मोबाइल है। कमलनाथ सरकार शेष करीब सत्तर हजार आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को मोबाइल फ़ोन देगी। यह मोबाइल फ़ोन दस हज़ार रुपये का होगा। मोबाइल फ़ोन का वितरण केंद्र सरकार के आदेश पर किया जा रहा है। महिला एवं बाल विकास विभाग ने मोबाइल खरीदने की जिम्मेदारी लघु उद्योग निगम को सौंपी है। टेंडर प्रक्रिया शुरू हो गई है और जल्द ही मोबाइल आ जाएंगे। आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को दस हज़ार रुपये का मोबाइल मिलेगा। लगातार मॉनिटरिंग नहीं हो रही है। इसे देखते हुए केंद्र सरकार ने देश भर के आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को जियो टैग करने और कार्यकर्ताओं को मोबाइल देने के निर्देश दिए हैं और केंद्र सरकार के निर्देश पर ही प्रदेश सरकार प्रदेश की सत्तर हज़ार आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को मोबाइल देगी। शिवराज सरकार के समय से ही मोबाइल वितरण का काम शुरू हुआ था। मध्य प्रदेश में पिछले शिवराज सरकार ने कार्यकर्ताओं को मोबाइल बांटने की शुरुआत की थी। छत्तीस जिलों में आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के पास मोबाइल नहीं है। छत्तीस जिलों के उनसत्तर हज़ार दो सौ अठारह कार्यकर्ताओं को मोबाइल देना है। अभी सोलह जिलों के कार्यकर्ताओं को सत्ताईस हज़ार आठ सौ सत्रह मोबाइल दिए गए हैं। ये मोबाइल माइक्रोमैक्स और कार्बन कंपनी के हैं। विभाग के अफसरों का कहना है कि पिछले एक डेढ़ साल में बाजार में अच्छे और ज़्यादा सुविधाओं वाले मोबाइल फ़ोन आ गए हैं, इसलिए इस बार कंपनियों के बीच प्रतिस्पर्धा रहेगी, जिसका फ़ायदा विभाग को मिलेगा और विभाग यह प्रक्रिया पूरी करने वाला है। चार बार टेंडर हो चुके हैं, अब एल यू एन करेगा टेंडर की पूरी प्रक्रिया। उनसत्तर हज़ार दो सौ अठारह से ज़्यादा आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को मोबाइल दिए जाने हैं, इसके लिए चार बार टेंडर हो चुके हैं। अब एल यू एन को टेंडर का जिम्मा सौंपा है। अनुपम राजन, प्रमुख सचिव महिला एवं बाल विकास विभाग। इस प्रकार से खुशी की बात है आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए, लेकिन मध्यप्रदेश पुलिस भर्ती में शामिल होने वाले युवाओं के लिए बुरी खबर है और कांग्रेस के लिए भी बुरी खबर है। इस प्रकार से तीन बड़े अपडेट थे आप सभी से जुड़े हुए। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। मिलते हैं सर अगले इसी प्रकार आपके काम की खबर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।